नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की खास खबरों के बारे में। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत के अपडेट किए गए राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदानों को मंजूरी प्रदान कर दी है। भारत ने अमेरिका के नेतृत्व वाली खनिज सुरक्षा साझेदारी में शामिल नहीं किए जाने पर चिंता व्यक्त की है। दस नई आर्द्रभूमियों के शामिल होने के साथ ही भारत में रामसर स्थलों की कुल संख्या चौसठ हो गई है और ऊर्जा संरक्षण संशोधन विधेयक 2022 लोकसभा में प्रस्तुत किया गया। संसदीय समिति ने प्रवासी भारतीयों पर नीति के अभाव के लिए सरकार की आलोचना की। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत के अपडेट किए गए राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदानों को मंजूरी प्रदान की है। अपडेट किए गए एनडीसीज के बारे में जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन को सूचित किया जाएगा। अपडेट किए गए एनडीसीज जलवायु परिवर्तन के खतरे से निपटने के वैश्विक प्रयासों को मजबूत करने में भारत के योगदान में वृद्धि करेंगे। इन वैश्विक प्रयासों पर पेरिस समझौते के तहत सहमति बनी थी। इससे ग्लासगो में आयोजित कोप 26 में घोषित पंचामृत जलवायु लक्ष्यों को और विस्तार मिलेगा। ये लाइफ यानी पर्यावरण के लिए जीवन शैली नामक जन आंदोलन के माध्यम से स्वस्थ और सतत जीवन जीने के तरीके को बढ़ावा देंगे। ये प्रतिबद्धताएं वर्ष 2070 तक भारत के दीर्घकालीन उत्सर्जन लक्ष्य को शून्य तक पहुंचाने की दिशा में एक कदम है। भारत के अपडेट किए गए एनडीसीज को वर्ष 2021 से 2030 की अवधि में संबंधित मंत्रालयों या विभागों के कार्यक्रमों और योजनाओं के माध्यम से लागू किया जाएगा। इन्हें राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का उचित समर्थन भी प्राप्त होगा। और आइए अब बात करते हैं भारत के जलवायु लक्ष्य से पहले निर्धारित किए गए लक्ष्य और अब नए लक्ष्यों के बारे में। उत्सर्जन तीव्रता में कमी के बारे में 2015 तक ये निर्धारित किया गया था कि वर्ष 2005 के स्तर से 33 से 35 प्रतिशत तक उत्सर्जन तीव्रता में कमी लाई जाएगी। वहीं वर्ष 2022 में अपडेट किए गए एनडीसीज के मुताबिक वर्ष 2005 के स्तर से 45 प्रतिशत तक उत्सर्जन तीव्रता में कमी लाई जाएगी। और इसकी प्रगति की बात करें तो वर्ष 2016 में ही 24 प्रतिशत की कमी हासिल कर ली गई है और 30 प्रतिशत तक कमी पहुंचने का अनुमान है। स्थापित विद्युत क्षमता में गैर जीवाश्म ईंधन का हिस्सा, इसके बारे में वर्ष 2015 तक कहा गया था कि 40 प्रतिशत स्थापित विद्युत क्षमता में गैर जीवाश्म ईंधन का हिस्सा होगा। हालांकि अब वर्ष 2022 में इसे बढ़ाकर 50 प्रतिशत कर दिया गया है। इस दृष्टि से प्रगति देखें तो जून 2022 के अंत तक इकतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत हासिल कर लिया गया है। कार्बन सिंक की स्थिति देखें तो वनीकरण के माध्यम से 2015 तक ढाई से तीन बिलियन टन अतिरिक्त कार्बन सिंक का निर्माण किया गया।
इस लक्ष्य में कोई बदलाव नहीं किया गया है और इसकी प्रगति भी अब तक अस्पष्ट है। ग्लासगो में प्रधानमंत्री द्वारा घोषित पंचामृत जलवायु लक्ष्यों में जो प्रतिबद्धताएं दर्शाई गईं, उनमें शामिल है भारत वर्ष 2030 तक अपनी गैर जीवाश्म ऊर्जा क्षमता 500 गीगावाट तक बढ़ाएगा। और आइए अब जानते हैं कि क्या अपडेटेड एनडीसीज में इनको शामिल किया गया है। तो इस बात को एनडीसी में शामिल नहीं किया गया है। भारत वर्ष 2030 तक अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं के 50 प्रतिशत की पूर्ति नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों के माध्यम से करेगा। ये पॉइंट शामिल किया गया है। भारत अब से लेकर वर्ष 2030 तक कुल अनुमानित कार्बन उत्सर्जन में एक अरब टन की कमी करेगा। ये भी नए एनडीसी संशोधन में शामिल नहीं है। वर्ष 2030 तक भारत अपनी अर्थव्यवस्था की कार्बन उत्सर्जन तीव्रता को 45 प्रतिशत तक कम करेगा। इसे भी नए संशोधनों में शामिल किया गया है। वहीं वर्ष 2070 तक भारत शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त कर लेगा। इस लक्ष्य को भी एनडीसी में शामिल नहीं किया जाना था। भारत ने अमेरिका के नेतृत्व वाली खनिज सुरक्षा साझेदारी में शामिल नहीं किए जाने पर चिंता व्यक्त की है। खनिज सुरक्षा साझेदारी स्थिर और विविध खनिज आपूर्ति श्रृंखला के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय साझेदारी है। खनिज सुरक्षा साझेदारी यानी एमएसपी दुर्लभ खनिजों का उत्पादन, प्रसंस्करण और पुनर्चक्रण सुनिश्चित करता है। इससे देशों को उनके भूवैज्ञानिक संसाधनों का आर्थिक विकास के लिए पूर्ण लाभ उठाने में मदद मिलेगी। इस साझेदारी में 11 सदस्य शामिल हैं। यह है Korea, America, Canada, Japan, Germany, United Kingdom, यूरोपीय संघ आयोग, फिनलैंड, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया और नॉर्वे। ये साझेदारी कोबाल्ट, निकेल, लिथियम आदि जैसे खनिजों और 17 दुर्लभ मृदा खनिजों की आपूर्ति श्रृंखला पर ध्यान केंद्रित करेगी। आइए आपको बताते हैं कि आखिरकार भारत के लिए एमएसपी समूह में शामिल होना क्यों महत्वपूर्ण है। इससे दुर्लभ खनिजों के मामले में चीन पर निर्भरता कम हो सकती है। वर्तमान में चीन 16 दुर्लभ खनिजों का विश्व का सबसे बड़ा उत्पादक है। ये समूह इलेक्ट्रॉनिक्स विकास के लिए महत्वपूर्ण है। इलेक्ट्रॉनिक्स विकास से भारत के सैन्य हित सुरक्षित होंगे। उदाहरण के लिए निर्देशन प्रणालियों और लेजर्स में नियोडीमियम का उपयोग। परिवहन क्षेत्र में दुर्लभ खनिज महत्वपूर्ण घटक हैं। उदाहरण के लिए लिथियम और निकेल बैटरी प्रौद्योगिकी के प्रमुख घटक हैं। भारत ने वर्ष 2030 तक निजी कारों की कुल बिक्री में इलेक्ट्रॉनिक वाहनों की 30 प्रतिशत हिस्सेदारी का लक्ष्य निर्धारित किया है। इससे शुद्ध शून्य ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन हासिल करने में मदद मिलेगी। आपको बता दें कि दुर्लभ खनिजों के प्रमुख उत्पादक हैं चिली, इंडोनेशिया, कांगो, चीन, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अफ्रीका। दरअसल दुर्लभ खनिज ऐसे तत्व हैं जो आधुनिक समय की आवश्यक प्रौद्योगिकियों के निर्माण के आधार हैं और इन खनिजों की आपूर्ति श्रृंखला में बाधा उत्पन्न होने का खतरा विद्यमान है। दुर्लभ खनिजों में दुर्लभ मृदा समूह भी शामिल हैं। दुर्लभ मृदा सत्रह खनिजों का एक समूह है। ये खनिज समान रासायनिक गुणों को प्रदर्शित करते हैं। ये खनिज रासायनिक रूप से अत्यधिक अभिक्रियाशील होते हैं।
इनमें विद्युत चुंबकीय गुण होते हैं जो उन्हें उच्च प्रौद्योगिकी के निर्माण के लिए आवश्यक बनाते हैं। भारत ने काबिल या खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड की स्थापना की है। ये भारतीय घरेलू बाजार में दुर्लभ और सामरिक खनिजों की निरंतर आपूर्ति सुनिश्चित करेगा। अगली खबर पेपर थ्री के टॉपिक पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से संबंधित है। दस नई आर्द्रभूमियों के शामिल होने के साथ ही भारत में रामसर स्थलों की कुल संख्या अब चौसठ हो गई है। भारत के दस नए रामसर स्थलों में तमिलनाडु की छह आर्द्रभूमियां और गोवा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और ओडिशा की एक एक आर्द्रभूमि शामिल है। रामसर कन्वेंशन पर वर्ष 1971 में ईरान के रामसर में समझौता हस्ताक्षर किए गए थे। भारत रामसर कन्वेंशन के पक्षकारों में से एक है। अब तक भारत की चौसठ आर्द्रभूमियों को अंतर्राष्ट्रीय महत्व के रामसर स्थलों का दर्जा दिया गया है। आर्द्रभूमि स्थलीय और जलीय प्रणालियों के बीच संक्रमण वाली भूमि होती है। यहाँ जल स्तर आमतौर पर सतह के बराबर या उसके निकट होता है अथवा भूमि उथले जल से ढकी होती है। और आइए अब आपको बताते हैं भारत की 10 नई रामसर आर्द्रभूमियों के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे कुंथन कुलम पक्षी अभ्यारण्य के बारे में। ये तमिलनाडु राज्य में है। इसकी विशेषताएं ये हैं कि ये मानव निर्मित आर्द्रभूमि है। ये एक महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र है। ये मध्य एशियाई उड़ान मार्गों का हिस्सा है। यहाँ की महत्वपूर्ण प्रजातियां हैं फ्लेमिंगो, पेंटेड स्टॉक और बार हेडेड गूज। सतकोसिया गार्ज ये ओडिशा में है। महानदी के ऊपर विशाल महाखड्ड के साथ विस्तृत है। सतकोसिया दो जैव भौगोलिक क्षेत्रों और पूर्वी घाट का मिलन बिंदु है। यहाँ की महत्वपूर्ण प्रजातियां हैं घड़ियाल, ग्रेट एग्रेट और इंडियन स्कीमर आदि। नंदा झील ये गोवा में है। अधिकांश क्षेत्र ताजे जल का दलदली क्षेत्र है जो जुआरी नदी की प्रमुख धाराओं में से एक के निकट स्थित है। यहाँ की महत्वपूर्ण प्रजातियां हैं black headed ibis, wire tailed swallow, common kingfisher आदि। इसके अलावा मन्नार की खाड़ी मरीन बायोस्फीयर रिजर्व को भी रामसर आर्द्रभूमि का दर्जा दिया गया है। ये तमिलनाडु में है। दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया में ये पहला समुद्री बायोस्फीयर रिजर्व है। ये भारत के दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित है। यहाँ की महत्वपूर्ण प्रजातियां हैं dugong, whale shark, sea horse और हॉक्सबिल टर्टल आदि। इसके अलावा रंगनाथिट्टू पक्षी अभ्यारण्य कर्नाटक, ये बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी द्वारा महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्रों में से एक के रूप में सूचीबद्ध है। यहाँ की महत्वपूर्ण प्रजातियां हैं मगर मगरमच्छ, स्मूथ कोटेड ऑटर यानी ऊद बिलाव, हम्प बैक महाशीर आदि। बेम्बनूर आर्द्रभूमि कॉम्प्लेक्स ये तमिलनाडु में स्थित है। ये मानव निर्मित अंतर्देशीय तालाब है। ये महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र का हिस्सा है। माना जाता है कि इसका निर्माण पांड्य राजा वीर नारायण के शासनकाल में हुआ था। यहाँ की महत्वपूर्ण प्रजातियां हैं इंटरमीडिएट इग्रेट और इंडियन पॉन्ड हेरॉन आदि। इसके अलावा है वेल्लोड पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु। इसे पेरियाकुलम येरी के नाम से भी जाना जाता है। ये मध्य एशियाई उड़ान मार्ग का हिस्सा है। इसकी महत्वपूर्ण प्रजातियां हैं वाइब्रेंट विंग्ड, पिंटेल बत्तख, पेलिकन आदि। सिरपुर आर्द्रभूमि ये मध्य प्रदेश में है।
स्थलीय और जलीय प्रवासी और स्थानीय पक्षियों के लिए ये एक महत्वपूर्ण नेस्टिंग स्थल है। यहाँ की महत्वपूर्ण प्रजातियाँ हैं रॉक पिजन, लाफिंग डोव और कैटल एग्रेट आदि। वेदाथंगल पक्षी अभ्यारण्य है तमिलनाडु में। ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर important bird and biodiversity area के रूप में मान्यता प्राप्त है। स्थानीय लोगों को झील के खाद युक्त जल से लाभ प्राप्त होता है। इससे कृषि उपज कई गुना बढ़ जाती है। ये लिक्विड गुआनो इफेक्ट है। वेदाथंगल पक्षी अभ्यारण्य की महत्वपूर्ण प्रजातियाँ हैं जलकाग, बगुला, भूरा बगुला, खुली चोंच वाला सारस, डार्टर, स्पूनबिल आदि। उदय मार्तंडपुरम पक्षी अभ्यारण्य ये तमिलनाडु में स्थित है। ये जल पक्षियों की कई प्रजातियों के लिए महत्वपूर्ण ठहराव और प्रजनन स्थल है। यहाँ की महत्वपूर्ण प्रजातियाँ हैं ओरिएंटल डार्टर, ग्लॉसी आइबिस और ग्रे हरॉन आदि। अगली खबर ऊर्जा क्षेत्र से है। ऊर्जा संरक्षण संशोधन विधेयक 2022 लोकसभा में प्रस्तुत किया गया। ये विधेयक ऊर्जा के कुशल उपयोग और इसके संरक्षण तथा ऐसे अन्य मामलों के लिए ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 में संशोधन करता है। ये विधेयक उपकरण, बिजली से चलने वाली वस्तुओं, भवन और उद्योगों द्वारा ऊर्जा खपत के विनियमन का प्रावधान करता है। विधेयक के प्रमुख प्रावधानों की बात करें तो ऊर्जा के गैर जीवाश्म स्रोतों का उपयोग करने की बाध्यता है। इस विधेयक में ये उपबंध किया गया है कि सरकार कुछ प्रकार के उपभोक्ताओं के लिए ऊर्जा खपत का न्यूनतम आवश्यक हिस्सा गैर जीवाश्म स्रोतों से प्राप्त करना अनिवार्य करेगी। ये विधेयक केंद्र सरकार को कार्बन क्रेडिट व्यापार योजना के निर्धारण का अधिकार देता है। ये विधेयक हरित भवनों के लिए ऊर्जा संरक्षण और सतत भवन संहिता का प्रावधान करता है। इसके अलावा ये विधेयक नवीन ऊर्जा संरक्षण और सतत भवन संहिता का प्रावधान करता है। ये संहिता कार्यालयों और आवासीय भवनों पर लागू होगी। वर्ष 2001 के अधिनियम के तहत ऊर्जा संरक्षण संहिता कुछ मानदंडों के साथ केवल वाणिज्यिक भवनों पर ही लागू होती है। इसके अलावा इस विधेयक में मोटर वाहन अधिनियम 1988 के तहत परिभाषित वाहनों और जलपोतों को शामिल किया गया है। इस विधेयक के तहत ऊर्जा दक्षता ब्यूरो की शासी परिषद में सदस्यों की संख्या में वृद्धि की गई है। साथ ही राज्य विद्युत विनियामक आयोगों को अपने कार्यों के सुचारू संचालन के लिए विनियम बनाने का अधिकार दिया गया है। इस विधेयक का महत्व ये है कि ये ग्लासगो 2021 में आयोजित कोप 26 में भारत द्वारा घोषित पंचामृत लक्ष्य प्राप्ति को आसान बनाएगा। ये जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए नवीकरणीय ऊर्जा और घरेलू कार्बन बाजार के विकास को बढ़ावा देगा। ये नई अवधारणाओं को शुरू करेगा, जैसे कि कार्बन व्यापार। इसके अलावा वर्ष 2030 तक लगभग 550 टन के बराबर कार्बन डाइऑक्साइड को कम करेगा। संसदीय समिति ने प्रवासी भारतीयों पर नीति के अभाव के लिए सरकार की आलोचना की। विदेश मामलों पर संसदीय समिति ने प्रवासी भारतीयों का कल्याण, नीतियाँ या योजनाओं पर एक रिपोर्ट प्रस्तुत की है। समिति की प्रमुख टिप्पणियों में कहा गया कि प्रवासी भारतीयों को भारत से जोड़ने के लिए किसी स्पष्ट नीति का अभाव है। इसके अलावा विदेश मंत्रालय में प्रवासी भारतीयों पर प्रामाणिक डेटा उपलब्ध नहीं है। प्रवासियों के सामने आने वाली चुनौतियों का समाधान करने के लिए कल्याणकारी योजनाओं के कार्यान्वयन की कमी है। साथ ही विदेशों में भारतीय कामगारों द्वारा अर्जित कौशल और दक्षताओं का उपयोग करने के लिए अभी तक पर्याप्त कदम नहीं उठाए गए हैं। इस समिति ने सिफारिश की है कि प्रवासी भारतीय समुदाय के साथ गहरे और व्यापक संबंधों के लिए एक दस्तावेज बनाया जाना चाहिए। ये दस्तावेज मार्गदर्शक सिद्धांत के रूप में कार्य करेगा। विदेशों में स्थित भारतीय मिशनों को प्रवासी समुदाय के साथ निकट संपर्क विकसित करने में अधिक सक्रिय भूमिका निभानी चाहिए और सभी महत्वपूर्ण भारतीय मिशनों या केंद्रों में प्राथमिकता के आधार पर सामुदायिक कल्याण विंग की स्थापना की जानी चाहिए। साथ ही विदेशों में पीड़ित भारतीय महिलाओं की मदद के लिए वन स्टॉप सेंटर तुरंत शुरू किए जाने चाहिए और व्यापक पुनर्वास योजना शुरू की जानी चाहिए। ये उन कर्मियों की मदद करेगी जो महामारी या अन्य आपदाओं के कारण अपनी नौकरियों से वंचित हो गए। ये योजना उनके और उनके परिवार के लिए आजीविका के साधन सुरक्षित करेगी। प्रवासी भारतीयों के लिए शुरू की गई प्रमुख पहलें हैं प्रवासी भारतीय दिवस, प्रवासी कौशल विकास योजना, समुदाय कल्याण कोष आदि। इसके मुख्य तथ्यों की बात करें तो भारतीय प्रवासी समुदाय में 18 मिलियन से अधिक पीआईओ और 13 मिलियन एनआरआई शामिल हैं। ये वैश्विक स्तर पर सबसे बड़े प्रवासी समुदायों में से एक हैं। रेमिटेंसेस पर विश्व बैंक की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत को वर्ष 2021 में विश्व में सबसे ज्यादा विप्रेषण प्राप्त हुआ था और वर्ष 2022 में भारत के विप्रेषण में 2.6 प्रतिशत की वृद्धि होने की संभावना है। और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों के बारे में। केंद्रीय सतर्कता आयोग, हाल ही में सुरेश पटेल ने नए सीवीसी के रूप में कार्यभार संभाल लिया है। सीवीसी एक सांविधिक निकाय है। इसकी स्थापना वर्ष 1964 में भ्रष्टाचार निवारण समिति की सिफारिशों पर की गई थी। ये निकाय सतर्कता के क्षेत्र में केंद्र सरकार की एजेंसियों को सलाह और मार्गदर्शन प्रदान करता है। इसमें केंद्रीय सतर्कता आयुक्त और अधिकतम दो सतर्कता आयुक्त होते हैं। सीवीसी और उसके सदस्यों की नियुक्ति की बात करें तो इनकी नियुक्ति तीन सदस्यीय समिति की सिफारिशों के आधार पर की जाती है। इन सदस्यों में प्रधानमंत्री, केंद्रीय गृह मंत्री और लोकसभा में विपक्ष के नेता शामिल होते हैं। इन्हें राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। अगली खबर है गैरकानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ यूएपीए। गृह राज्य मंत्री ने यूएपीए अधिनियम के तहत दोष सिद्धि की निम्न दर के बारे में राज्यसभा को सूचित किया है। वर्ष 2016 से वर्ष 2019 के बीच इस अधिनियम के तहत केवल 2.2 प्रतिशत मामले ही दर्ज किए गए हैं। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की वर्ष 2019 में जारी भारत में अपराध रिपोर्ट के अनुसार इस अधिनियम के तहत गिरफ्तार किए गए व्यक्तियों की कुल संख्या 1948 थी। यूएपीए को व्यक्तियों और संगठनों की कुछ गैरकानूनी गतिविधियों की रोकथाम और आतंकवादी गतिविधियों तथा संबंधित मामलों से निपटने के लिए अधिनियमित किया गया था। इस कानून के तहत भारतीय नागरिक और विदेशी नागरिक दोनों को आरोपित किया जा सकता है।
लंदन इंटरबैंक ऑफर्ड रेट यानी लिबोर। हाल ही में लिबोर वर्ष 2008 के बाद से अपने उच्चतम स्तर पर पहुंच गया है। लिबोर इंटरबैंक बाजार में असुरक्षित अल्पकालिक उधार के लिए वैश्विक संदर्भ दर है। ये कम अवधि की ब्याज दरों के लिए एक मानदंड के रूप में कार्य करता है। साथ ही इसका उपयोग मुद्रा दर विनिमय यानी करेंसी रेट स्वैप्स और बंधक यानी मॉर्गेज के लिए किया जाता है। इसे इंटरकॉन्टिनेंटल एक्सचेंज प्रशासित करता है। इसकी गणना पांच मुद्राओं के लिए की जाती है: Swiss franc, euro, pound sterling, जापानी येन और अमेरिकी डॉलर। ये वित्तीय प्रणाली के स्वास्थ्य का सूचक है। इसके अलावा ये केंद्रीय बैंकों की आसन्न नीतिगत दरों के प्रभावों का विश्लेषण करता है। लिबोर के भारतीय समकक्ष को मुंबई इंटरबैंक ऑफर्ड रेट के रूप में जाना जाता है। इसकी गणना National Stock Exchange of India द्वारा की जाती है। जैविक खनन यानी बायोमाइनिंग। एक रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली के गाजीपुर अपशिष्ट स्थल में बायोमाइनिंग किए जाने वाला अपशिष्ट कुल अपशिष्ट का केवल 6.86 प्रतिशत है। जैविक खनन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें अपशिष्ट को जीवों या प्राकृतिक तत्वों जैसे कि वायु और सूर्य के प्रकाश से उपचारित किया जाता है। इस प्रक्रिया से अपशिष्ट में मौजूद जैव निम्नीकृत तत्व समय के साथ नष्ट हो जाते हैं। वहीं जैव निक्षालन विधि से निष्कर्षित धातुओं में सोना, तांबा, चांदी, कोबाल्ट, यूरेनियम, जस्ता, निकेल आदि शामिल नहीं है। पुराने अपशिष्ट की शत प्रतिशत बायोमाइनिंग अपशिष्ट स्थल पर बार बार आग लगने की समस्या का समाधान है। आतंकवाद रोधी समिति। भारत वर्तमान में वर्ष 2022 के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद रोधी समिति की अध्यक्षता कर रहा है। भारत सीटीसी की विशेष बैठक के लिए अमेरिका, चीन और रूस सहित पंद्रह देशों की सदस्यता वाली संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के राजनयिकों की मेजबानी करेगा। आतंकवाद रोधी समिति की स्थापना वर्ष 2001 में 9/11 के आतंकवादी हमलों के बाद की गई थी। सीटीसी को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद प्रस्ताव 1373 के कार्यान्वयन की निगरानी का कार्य सौंपा गया है। इसमें देश से अनुरोध किया गया है कि वे अपने राज्य क्षेत्रों में और दुनिया भर में आतंकवादी गतिविधियों से निपटने के लिए अपनी कानूनी और संस्थागत क्षमता को बढ़ाने वाले उपायों को लागू करें। सक्षम वरिष्ठ नागरिक को आत्मसम्मान के साथ पुनः रोजगार प्रदान करने के लिए पोर्टल सेक्रेड यानी सेक्रेड पोर्टल। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने रोजगार चाहने वाले वरिष्ठ नागरिकों के लिए सेक्रेड पोर्टल लॉन्च किया है। ये पोर्टल रोजगार प्रदाता और रोजगार खोजकर्ता दोनों को एक मंच पर लाने के लिए रोजगार बाजार के रूप में कार्य करेगा। ये वरिष्ठ नागरिकों को उभरती कार्यस्थल मांगों के लिए स्वयं को पंजीकृत कराने में मदद करेगा। यानी कि अब रिटायरमेंट के बाद भी हमारे बुजुर्ग सम्मान के साथ में जीवन जी सकते हैं और अपने जीवन के अनुभवों से किसी भी कार्यस्थल को लाभ पहुंचा सकते हैं।
और अब बात करते हैं राज्य विश्वविद्यालय अनुसंधान उत्कृष्टता योजना यानी सर्ब श्योर की। सर्ब श्योर विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान बोर्ड की एक नवीन अभिनव योजना है। सर्व विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अधीन एक सांविधिक निकाय है। ये योजना राज्य और निजी विश्वविद्यालयों तथा कॉलेजों में गुणवत्तापूर्ण अनुसंधान के लिए सहयोग को बढ़ावा देगी। इससे विज्ञान, इंजीनियरिंग और परिमाणात्मक सामाजिक विज्ञान के सीमांत क्षेत्रों में अनुसंधान और विकास में सहायता प्राप्त होगी। और आइए अब बात करते हैं चकमा और हाजोंग के बारे में। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश ने अपने जिलों में हजारों चकमा और हाजोंग निवासियों के आवासीय प्रमाण पत्रों को निलंबित करने का निर्णय लिया है। आरपीसी 1960 के दशक की शुरुआत में बांग्लादेश से भारत में प्रवेश करने वाले चकमा और हाजोंग शरणार्थियों और उनके वंशजों के लिए जारी किए गए थे। चकमा और हाजोंग नृजातीय लोग हैं। ये चटगांव पहाड़ी क्षेत्रों में रहते हैं। इनमें से अधिकांश बांग्लादेश में रहते हैं। चकमा मुख्य रूप से बौद्ध हैं और हाजोंग हिंदू हैं। ये पूर्वोत्तर भारत, पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश और म्यांमार में निवासित हैं। और आइए अब बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थलों के बारे में। सुमात्रा आइलैंड, इंडोनेशिया और संयुक्त राज्य अमेरिका सहित अन्य देशों ने इंडोनेशियाई द्वीप सुमात्रा पर संयुक्त युद्ध अभ्यास गरुण शील्ड आरंभ कर दिया है। सुमात्रा आइलैंड पूर्ण रूप से इंडोनेशिया का सबसे बड़ा और दुनिया का छठा सबसे बड़ा द्वीप है। दो बड़े द्वीप बोर्नियो और न्यूगिनी आंशिक रूप से इंडोनेशिया में स्थित हैं। इंडोनेशिया के दक्षिण पूर्व में जावा द्वीप स्थित है। ये सुंडा जलडमरू मध्य द्वारा अलग होता है। इसके उत्तर में मलय प्रायद्वीप है जो मलक्का जलडमरू द्वारा अलग होता है। इसके पूर्व में बोर्नियो स्थित है। ये करीमाता जलडमरू मध्य के दूसरी ओर अवस्थित है। इस द्वीप के पश्चिम में हिंद महासागर है। सुमात्रा द्वीप की जलवायु भारी वर्षा सहित उष्ण और आर्द्र है। इसके पश्चिम में बैरिसन पर्वत और पूर्व में दलदली मैदान है। सुमात्रा पर वनस्पतियां देखें तो सुमात्रा पाइन, रेफलेसिया अर्नोल्डी जो कि दुनिया का सबसे बड़ा फूल है। इसके अलावा टाइटन अरूम जो कि दुनिया का सबसे लंबा फूल है, ये सभी पाए जाते हैं। सुमात्रा द्वीप पर हाथी, क्लाउडेड लेपर्ड, टेपियर, बाघ और मलय भालू पाए जाते हैं। और अब बात करते हैं अगले महत्वपूर्ण चर्चित स्थल की, आइसलैंड की राजधानी के बारे में। आपको बता दें कि रिकिविक में हाल ही में दक्षिण पश्चिमी आइसलैंड में स्थित माउंट फाग्रा डालसियाल ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है और इसीलिए ये चर्चा में है। रिकिविक आइसलैंड का सबसे बड़ा शहर है। ये सेल्ट जर्ननेज प्रायद्वीप पर स्थित है, जो दक्षिण पश्चिमी आइसलैंड में फैक्सा बे के दक्षिण पूर्वी किनारे पर स्थित है। ये आइसलैंड का वाणिज्यिक, औद्योगिक और सांस्कृतिक केंद्र है। ये मछली पकड़ने का प्रमुख बंदरगाह है। एलिसारी नदी आइसलैंड के दक्षिण पश्चिम में रिकिविक क्षेत्र में स्थित है और माउंट एस्जा रिकिविक से 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और चेहरा साफ रखिए, क्योंकि कोरोना अभी पूरी तरह से समाप्त नहीं हुआ है, इसलिए अपनों का और अपना विशेष ध्यान रखें। और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।
इसके साथ ही Vision IAS की पूरी टीम आपसे इजाजत लेती है। नमस्कार, thank you for listening.